नमस्का दोस्तों आप सब केसे हैं आसा करता हूँ अच्छ होंगे और सुस्त होंगे दोस्तों आप सब देख सकते हैं मैं अपने बागान के उड़ आया हूँ और ये दिखे गन्ने का खेट दोस्तों चलते हैं अमरूद के पास दोस्तों देख सकते हैं मैं अमरूद के पेड़ के पास पहुच गया हूँ और अमरूद तो दोस्तों नहीं है छोटे छोटा है दोस्तों देखिए मैं अमरूद के पेड़ के पास पहुच गया हूँ और अमरूद तो दोस्तों नहीं हुआ है उसा खाने लाइक बड़ा बड़ा नहीं हुआ है और दोस्तों एक खास चीज़ दिखाता हूं, यह देखिए दोस्तों, यह हमारा आम इस बार बहुत ही आया है, दोस साल से नहीं आ रहा था उतना ज्यादा, और खाने को भी नहीं मिलता था, लेकिन इस बार बहुर पूर आया है दोस्तों, एक भी जगह बाकी ने यह पूरा ह इस बार आम खानों को ज्यादा मिलेगा यह हमारा ही दोस्तो और यह हमारा गन्य का खेट दोस्तो बहुत ही दिनों के बाद मैं यहां आ रहा हूं अपने खेट को देखने के लिए कम से कम दो तीन माहिने नहीं आया था खेट देखने अब बोला कि ब्लोग भी बनाते चलता हूं दोस्तो इंदर कभी देख सकते हैं इंदर दोस्तो बहुत गर्मी होने लगा और वह दोस्तो बाड़ा वाला पेड़ वही पे बगल में दोस्तो रेलवे पट्री है वहीं से ट्रेंज आता है दोस्तो बहुत गर्मी लग रहा है तो दोस्तो आप चलते हैं घर दोस्तो जब अपने गन्य काटेंगे न तो अब लोग बनाएंगे तो आप लोग जरू देखिएगा इधर कैसे गन्य काटते हैं और कैसे इसको जूस उसका निकालते हैं सब आपको दिखाएंगे दूस्तों नहीं तो हम लोग घरने को फ्यक्टरी में लगे चले जाएंगे आपके वह लोग कर देते हैं और उसके बाद जो पेसा जनरेट होता है तो हम लोग को मिल जाता है एसे भी करते हैं हम लोग यह तो अपने से भी उसका जूस निकाल देते हैं हमनों इसको गुड़ बलते हैं दोस्तों जाओंगा घर और देखता हूं क्या बना है अभी दोपाहर का खाना दोस्तों यह भी आम देख सकते हैं इसका नाम मालदा आम यह भी इस बार अच्छा ही आया है अगले साल उतना बढ़ी है नहीं आया देखिए दोस्तों हमस्ते देखिए यहां मैं रोटी और सब भी खारी हूं दोपाहर में और लोग के लिए चावल निकली हूं ठंडा हो रहा है भी देखिए दोस्तों इसका गुस्सा हो गई है यहां गमची भी सादा हूं बाई बाई दोस्तों इस वीडियो को यही तकते हैं लाइक की यह कमेंट की शस्क्राइब की दिए बाई बाई